असलामेकुम नाजरीन, हैपी नीजर, मैं हूँ आपकी हो सनम जाविद खान और आप देख रहे हैं आफ्टर शाउंट जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि नया साल शुरू हुआ और दो हजार बाइस हुआ टाटा बाइ बाइ पिच्छे साल ने जाते जाते अवाम के साथ साथ हमारे इदारे हमारे कानूर और हमारे महिशत की भी जईताई फेरती पिच्छे साल हमारे स्यासदानों की परफॉर्मस देखते हुए आफ्टर शॉक्स टीम ने उनके लिए कुछ एवार्ड डिजाइन किये हैं तो आईए द क्योंकि 2022 में जितनी जाली ओडियोज और वीडियोज मर्यम राज ने परड्यूस करवाई हैं इतनी शाहिद हॉलिवूड और बॉलिवूड पांच सालों में मिलके भी परड्यूस ना कर सके जी तो चलते हैं अपने नेक्स्ट आवार्ड की तरफ शाइनिंग स्टार अफ दी येर का वार्ड जीता है इम्पोर्टिट वजीर आजम शेबाज शरीफ सहाब अरे रुकरुको पटवारियो हमेशा की तरह आदी बात सुनकर मिठाईयां बाटने जा रहे हूं शाइनिंग स्टार का एवार्ड उनको सबसे दादा बूट चमकाने पर दिया जा रहा है ये वो वाली शाइनिंग है जो आपको बड़े-बड़ों के बूटों पे नजर आती रही है जी तो हमारा अगला एवार्ड है सखी आफ्टी के एवार्ड तो आपकी भरपूर तालियों में सखी आफ़ दे यार का एवार्ड जाता है आसिफ अली जर्दारी सहाब को में आसिफ अली जर्दारी सहाब ने दूसरी पार्टियों के लोगों को खरीदने के लिए अपना नहीं नहीं सिंद्ध हकूमत के खजाने का मूँ खोल दिया किसी M.P.A. को 30 करोड दिये तो किसी M.N.A. को 40 से 50 करोड वाह दर्दारी सहाब ऐसा दिस रखते ही नहीं जिसमें सखावत नहीं तो हमारी नेक्स कैटेगरी है खामखा आफ दी एर खामखा आफ दी एर अवार्ड क्या खूब कैटेगरी है देखते हैं कौन है अगदार इस अवार्ड का खामखा आफ दी एर के अवार्ड अपने नाम किया है विलो आइमिन विलावल भुटो जर्दारी साहिबार उन्होंने पिछले आठ महीने में अपने गेर मुल्की दौर पर तकरीबन दो अरब रुपे खामखा उड़ा दिये और उनके इन दौरों का पाकिस्तान को एक तक्के का भी फाइदा नहीं हो इसलिए ये मिस्टर खामखा करार पाएं जी तो नाजरीन चलते हैं अपने नेक्स्ट आवार्ड की तरह लाना लपा आफ दियर क्या कमाल की कैटेगरी है देखते हैं ये आवार्ड किसके हिस्ते में जाता है तो जनाब ये आवार्ड जाता है मौलाना फजुर रह्मान सहाब को क्योंकि पिछ्टे साल इनको सबने लारे लपो पही लगाए रखा है कभी बचारे को सदर बनाने का लारा तो कभी खान साब को नाहिल कर देंगी और तो और खान साब को जेल में बंद करने का भी लारा लगाया गया पूरा साल उनको लारो पही रखा यहां तक के 2023 आ गया मुझे तो लगता है अगली बार भी एवाड यही जनाब जीते हैंगे जी तो अगला एवाड है डे तुका आफिक यह वैसे तो यह वाड पीडियम के हर मेंबर का बंगता है मगर देखते हैं कौन है वो खुशनसीब जिसको यह वाड मिला है मरियम औरिंग जेव साहिबा 2022 में जितनी बेत तुकी और बगैर सरपेर की प्रेस कांफरसेस महतरमा ने की है यह वाड इसी वज़ा से उनको दिया जाए जी तो इसके साथ ही मुझे दीजिये अजाज़त क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा कामन सेक्शन में जरूर बताईए मेरी और मेरी टीम की तरफ से हैपी नियू येर